राजस्थान के उनियारा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि आरक्षण खत्म नहीं होगा, यह मोदी की गारंटी है। उन्होंने उनियारा में कहा कि कांग्रेस पार्टी की सोच हमेशा से तुष्टिकरण की राजनीति की रही है। उनका कहना है कि कांग्रेस दलित-आदिवासियों को मिले आरक्षण को कम करके मुसलमानों को देना चाहती है। 2004 में कांग्रेस ने आंध्र प्रदेश में SC-ST के आरक्षण में कमी करके मुसलमानों को रिजर्वेशन देने की कोशिश की थी, लेकिन यह प्रयास सफल नहीं हुआ। इसके बाद 2011 में भी इस प्रकार का आरक्षण लागू करने की कोशिश की गई, लेकिन यह भी सफल नहीं हुआ। मोदी ने कहा कि कांग्रेस की सरकार होने पर सीमा पर सैनिकों के सिर काटे जाते और बम धमाके होते। उन्होंने कहा कि कांग्रेस के राज में हनुमान चालीसा पढ़ना भी गुनाह है। कर्नाटक में एक युवक को पीटा गया क्योंकि वह हनुमान चालीसा पढ़ रहा था। जब कांग्रेस सरकार थी तो रामनवमी पर शोभा यात्रा पर प्रतिबंध लगाया गया था। 2014 में मोदी को दिल्ली में सेवा का मौका मिला, जिससे देश में बदलाव आया। यदि 2014 के बाद भी कांग्रेस की सरकार होती तो सीरियल ब्लास्ट और हिंसा होती। कांग्रेस के कर्नाटक सरकार ने हनुमान चालीसा पढ़ने वाले को पीटा। राजस्थान में भजनलाल सरकार में रामनवमी पर शांतिपूर्ण शोभा यात्रा निकाली।